सर, बहुत स्वागत है आपका। सर, सबसे पहले तो सवाल यही कि भारत चीन सीमा पर एलएसी पर जो कुछ भी हुआ 15 जून को, हमने अपने 20 जवान यहाँ पर शहीद हुए, खो दिए हैं, क्या ये इशारा कर रहा है युद्ध की ओर?
You are absolutely right. We are slowly inching to a war, maybe a limited war with China in the near future. जो घटना हुई है उसके बाद देश की पॉलिटिकल लीडरशिप के सामने दो ही विकल्प हैं। या तो इस अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय अपमान के घूंट को पी जाएं, साउथ ब्लॉक नॉर्थ ब्लॉक में जाके फाइलें निपटाते रहें, या फिर जवाबी कार्रवाई करें, टिट फॉर टैट, और इस अपमान का बदला लें। और ये मैं आपको ख़ास तौर पे कहना चाहूँगा कि देश की आज जो प्रेजेंट सेंट्रल लीडरशिप है, that is narendra modi and Amit Shah, वो इस कड़वे घूंट को, अपमान के घूंट को किसी हालत में नहीं पिएंगे। Modi Amit Shah is a very deadly combination to act, is a combine of vision and execution. और ये मान के चलिए जिस दिन से घटना हुई है वो लोग शायद ही सोए होंगे। राजनाथ सिंह ज़रूर थोड़ा बहुत सुस्ता लिए होंगे दो चार घंटे, इन दोनों को नींद नहीं आई होगी और लगातार कुछ ना कुछ सोच रहे होंगे कि कैसे करना है। बयान आप कुछ भी दें कि हमने हमारी चेक पोस्ट पे किसी ने कब्जा नहीं किया, हमारे क्षेत्र में कोई नहीं घुसा, लेकिन मन में सब जानते हैं कि क्या हुआ है। और उस क्या हुआ का बदला लेने के लिए इंडियन फोर्सेस को एक बार जाके कम से कम उस नदी के उस हिस्से से वापस कब्जा अपना करना पड़ेगा जहाँ ये घटना हुई है। अगर हमारे बीस मरे हैं तो चालीस चाइनीज़ सैनिकों को मार के वहाँ से लौटना पड़ेगा, भारत माता का तिरंगा हाथ में लेकर के। इसके अलावा कोई विकल्प नहीं है। इसलिए मेरा मानना यह है कि ये लोग ज़रूर ऐसा साहसिक काम करेंगे। और जहाँ तक मोदी और शाह के साहस की बात मैं कहता हूँ आपसे, राष्ट्रीय मुद्दा इससे जुड़ा हुआ, तो आप देखिए कश्मीर में क्या हुआ था। एक मिथ था पाकिस्तान का कि तीन सौ सत्तर आप करेंगे, इनको तीन टुकड़े करेंगे, पाकिस्तान हमला कर देगा, एटॉमिक वार हो जाएगा। कुछ नहीं हुआ, तीन सौ सत्तर भी हुआ और जिस तरह से लोग जेल गए वहाँ से बाद में छूट के भी आए। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला कैसे आए बाहर, इनसाइड स्टोरी मैं जानता हूँ। और आना होता है, शासन के साथ चलना होता है, देश के साथ चलना होता है, बदलते हुए माहौल में अपने आप को ढालना होता है। तो it was one of the greatest political successful operation of Modi and Shah Kashmir three seventy and all this. तो मान के चलना, इस कड़वे घूंट को पिएंगे नहीं, कोई न कोई योजना जरूर बना रहे होंगे जिससे अपमान का बदला लिया जा सके और चाइना को बताया जा सके कि this is not nineteen sixty two, this is two thousand twenty.